दस उपर नुवा में मैं दीपगुर महाप सबका स्वागत करता हूँ आज हम बताने जा रहे हैं सबको मादा जनन तंत्र की सनशना के बारे में ये एक अच्छा दस वा बारा दोनों के लिए बहुत जाद है इंपॉर्टन टॉपिक है जो मानो जनन से रिलेटेड है तो आज देखते हैं कि मादा जनन तंत्र की सनशना में क्या-क्या पाया जाता है और कहीं सनशना होती है देखिए सबसे पहले हम बनाना सुरू करते हैं कि एक देखा यहां से ऐसे ले जाएंगे इतनी है फिर बहुत सिंपल तविका बनाने का एक देखा यहां से ऐसे ले जाए है अब एक देखा यहां से अब यहां से ले जाकर एक देखा को कुछ इस तरह से बना दीजिए और एक देखा यहां से ले जाकर कुछ इस तरह से बना दीजिए अब इस तरह को हलका से से मोड़कर ऐसे बना देना होता है इस तरह से अब देखते हैं आगे यह जो भाग है इस रे बाग को यहां से हलका इसे गुमाते हुए इस से जोड़ देते हैं अब यहां से एक रेकर ले जाकर इस तरह से यहां से ऐसे बना देते हैं अब इसी रेका को यहां से ले जाकर हल्का गुमाते हुए इस में जोड़ देते हैं इस रेखा को ऐसे गुमाते हुए यहां से ऐसे जोड़ देते हैं आप देखें यह कुछ सनचना बने मादा जनतर दोड़ी अब देखें अंडास यहां से कुछ जी सनचना को यहां से ऐसे बना दीजी और इसको यहां से ले जाकर कुछ ऐसे सही दे दीजी इसमें भी ऐसे बन सबसे बारी बाग यह ये दोनों जो गोल से में बने हैं ये होते हैं अंडासे इनको बोलायाता है अंडासे बोलायाता है अंडासे मादा में एक जोड़ी होते हैं अर्थात इनकी संख्या दो होती है ये संख्या में दो होते हैं एक ये दा है एक ये और बाया शाड़ी ये पर दो है इह हैं इन्हीं अंडासें में जो होता है मादा युगमक का निर्मार होता है। यूग्मक जिन अंड़ाणू भी कहते हैं अंड़ाणू का निर्मार होता है प्रतेक माभ एक अंड का मोचन होता है एक अंडा से से तेकर ये मादा ज्नू तरेक का प्राथ्मिक लेंगिक अंग होता है इसे कहते हैं प्रात्मिक लेंगिक अंग अब आगे देखते हैं इसे देखो यह जो एक उंगली नुमत सरशना होती है दोनों अन्डाश्वें कि इन्हें बोलते हैं कि फिम्बिरी अगरे यह इन्हें जालर भी बोल सकते हैं जालर अगर देखते हैं देखिए यह नलिका रूपी सनशना यह गई दोनों में इस नलका रूपी सनशना पहते हैं अंडवाहिनी अंडवाहिनी अब आगे देखते हैं इतना पार्ट हो गया है अब इसके अंदर देखते हैं यह यह इतना भग यह जो होता है यह इसे बोलते हैं गर्भाश रहें गर्भाश रहें मादा में गर्भाश रहें की सनका एक होती है मादा में जो होता है गर्भाश रहें एक ठैली नुमा सनशना होता है इसी गर्भाश रहें जो होता है सिसू के ब्रूंड का निर्मान होता है और यहीं पर गर्भाश रहें जो होता है सिसू नो मेने तक पलता है, हो सिस का जन्म होता हूँ यह होती है आगे देख को यह बाद जो इतनी भाग आ हई इसे बोलते हैं घर्ब गरी वा अब ये भाग जो हता है इस भाग प्याते है योन यून तो इतना बाग देखिए यह मादा जेंतब कर इतने मुख भाग होते है अब अगर देखते हैं कि निसेचन के लिए जब यहाँ से शुकरान न्हिसके जब नीसे कि यूण निकल कर यहां से जाते हैं तो सक्राइस्च सजदे गरुछ पर ँंसे और हुर बाशी और कर यहां पर आजाते हैं यहां से जाकर दोन हो पर शॉल कहूं यह पर आ कि यहां पर निसेचित होगा यहां ते युगमनच का निर्मार हो जाता है कि यहां पर निर्मार के अंदर आ जाता है और यहीं पर नो महिले बाद यहीं पूरी प्रक्रिया होगा यहां पूर्मार जान तंत्र की इसे चल बेंगे तैसे होती है तो अमीद करते हैं आप सब को सब्सक्राइब हो जाता है करते हैं आप सब्सक्राइब हो जाता है